हाल क्यू दो रिजल्ट्स, कंपनी का नेट प्रॉफिट एक दशमलव दो परसेंट बढ़कर एक हजार दो सौ छत्तीस करोड़, रेवेन्यू में भी दिखा इजाफा। हाल क्यू दो रिजल्ट्स, हाल का कंसोलिडेटेड शुद्ध मुनाफा एक दशमलव दो छह प्रतिशत की सालाना वृद्धि के साथ एक हजार दो सौ छत्तीस दशमलव छह सात करोड़ रुपए रहा। दूसरी तिमाही में कंसोलिडेटेड रेवेन्यू सालाना आधार पर नौ दशमलव पाँच प्रतिशत बढ़कर पाँच हजार छह सौ पैंतीस दशमलव सात करोड़ रुपए हो गया। कंपनी का एबिटडा सालाना आधार पर पाँच दशमलव आठ प्रतिशत कम होकर एक हजार पाँच सौ सत्ताईस दशमलव सात करोड़ रुपए रहा। ने दस नवंबर को वित्त वर्ष चौबीस की सितंबर तिमाही के लिए अपने नतीजे जारी किए। दूसरी तिमाही में कंपनी का कंसोलिडेटेड शुद्ध मुनाफा एक दशमलव दो छह प्रतिशत की सालाना वृद्धि के साथ एक हजार दो सौ छत्तीस दशमलव छह सात करोड़ रुपए रहा। कंसोलिडेटेड रेवेन्यू सालाना आधार पर नौ दशमलव पाँच प्रतिशत बढ़कर पाँच हजार छह सौ पैंतीस दशमलव सात करोड़ रुपए हो गया। वित्त वर्ष चौबीस की दूसरी तिमाही में कंपनी का एबिटडा सालाना आधार पर पाँच दशमलव आठ प्रतिशत कम होकर एक हजार पाँच सौ सत्ताईस दशमलव सात करोड़ रुपए रहा। हाल और hats off helicopter training private limited के बीच एक संयुक्त उद्यम को एक शून्य एक छह छह डॉट सोलह लाख रुपए का घाटा हुआ, जिसके परिणामस्वरूप नेट वर्थ में गिरावट आई। कंपनी ने ईसीबी की बकाया किश्तों के रूप में दो हज़ार दो सौ लाख रुपए का ईसीबी कैपिटल चुका दिया है। ईसीबी लोन को ऋण देने वाले बैंक द्वारा नॉन परफॉर्मिंग एसेट के रूप में क्लासीफाई किया गया है। एक दिन पहले हाल ने ए तीन सौ बीस विमान के रखरखाव, मरम्मत और ओवरहाल एम आर ओ सुविधाओं के लिए एयरबस के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट भी किया था। सबसे बड़ी यूरोपीय विमान निर्माता कंपनी एयरबस अ तीन सौ बीस फैमिली टूल पैकेज प्रदान करेगा। इसके अलावा एम आर ओ सेट अप करने के लिए हाल को विशेष परामर्श सेवाएं भी प्रदान करेगा। यह हाल को एयरबस वर्ल्ड का एक्सेस भी देगा। एयरबस वर्ल्ड एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो सपोर्ट, टेक्निकल डेटा और प्रशिक्षण उपलब्ध कराता है। हाल ने कहा कि इस सहयोग से भारत में विमान रखरखाव, मरम्मत और ओवरहाल एम आर ओ उद्योग में आत्मनिर्भरता बढ़ेगी। महाराष्ट्र के नासिक में यह सुविधा शुरू की जाएगी। डीजीसीए डीजीसीए की मंजूरी मिलने के बाद नवंबर दो हज़ार चौबीस तक ये काम शुरू किया जा सकता है। एचएएल भारत सरकार के स्वामित्व वाली एक एरोस्पेस और रक्षा कंपनी है। कंपनी सैन्य और नागरिक बाजारों के लिए विमान, हेलीकॉप्टर, एवियोनिक्स और संचार उपकरण को डेवलप, डिजाइन, निर्माण और आपूर्ति करती है। एनएसई पर दोपहर दो दशमलव दो सात बजे हाल के शेयर शून्य दशमलव दो सात प्रतिशत बढ़कर दो हजार छत्तीस दशमलव दो पाँच रुपये पर कारोबार कर रहे थे।